कि मैं रिकॉर्डिंग नहीं की यह दिखाने वाली चीज नहीं है कि किसी को दर्द तक लिप और हम रिकॉर्डिंग करें शरम आती है कि मैंने रिकॉर्डिंग नहीं कि लेकिन अपना दर्द बाढ़ती हूं इसलिए कि मेरा दर्द मेरा दुख कम हो दुख बाढ़ने से कम होता है कि तेस्टे की नाइट में जब वो खाना खा लिए नौब जे तो मैंने उनसे कहा कि आप चलिए मैं आपको दिखा देती है रेखे वंपितल में बच्चों को बढ़ोल दोंगे कि खाना खाकर अपना सोब मैं आती हूं तो इन्होंने बोला कि नहीं रहने दो तो मैंने क्वश लेना है तो ले दीजिए तो कहें ठीक है तो मैंने कॉम्बी फ्लेम इनको दे दिया कॉम्बी फ्लेम इतनी अच्छी दवा है पैरसिटमल इब्रुफेन का कॉम्बिनेशन है रात भर जो तो आराम से नीद आ गई फिर तीन बजे सुभे से फिर से फीबर चढ़ना सुरू हु विप फिल वहाँ पर उनका ट्रिटमेंट चला दावा मिनला और यह घर पर आए उनको मिषरा सर नें बोला कि अपना यूरिन टेस्ट बलट टेस्ट करा ये तो कराएए गयो और तो झाइक्शें होना है तो हो जाएए और यही बात मैने प्राइड़ नेंक समुमेट— मतलब एक गिलास थर्मस और एक टॉविल एडमिट होने के लिए इतना यह चाहिए बागी ज्यादा चीज नहीं चाहिए रेल्वी होस्पिटल में सब कुछ मिलता है बस एक अपना टॉविल होना चाहिए और टूथब्रॉश होना चाहिए आप एडमिट हो सकते हैं कोई भी ह मिठ हो सकता है रेल्वी होस्पिटल कर्मचारी तो मैं इनका सामान लेके गई थी जो ही थोड़ा मुड़ा था लेकिन मिसरा संग तब तक रिपोर्ट नहीं आई थी ना ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट की तो उन्होंने देखा नहीं और बस ऐसे फिजिकली बाहर से द होते हैं विटमिंसी और मल्टी विटमिंस की गोलिया वगरा दे दिया थे मिसरा संगे जो उन्होंने खाया लेकिन पर्मनेंटली खतम होई है डिजीज यूरिन के जलन को भी कम करने के लिए उन्होंने एक सिरप दिया जिसको पानी मिला कर पीना था मुझे याद नहीं मैं है उनको दे दिया भी होस्पिटल में है उन्होंने लिया जब तक दवा ले रहा है तब तक ठीक है जब जैसे दवा का असर खतम होई जैसे 24 गंटे में 3 बर लेना है सुबे तो फिर साम तो दवा से आराम नहीं हो रहा है इसलिए मैं साइटेडे को फिर सुबह गई दस बजे और फिर से हम लोन दिखा है वो सर बोले कि अगर तब रिपोर्ट आई रिपोर्ट देखा सर ने और सर बोले कि आपको एडमिट होना चाहिए अब यह बोल रहा है मेरे हजबंड कि सर एडमिट नहीं होना है तो मिस्रा सर ने उनको 15 एप्रिल से बढ़ाके 17 एप्रिल कर दिये रेष्ट के लिए अब इनके दिमाग मठानक रहा है कि मुझे डूटी करना है तो यह कह रहा है नहीं सर नहीं सर मेरा सब कुछ ठीक है बस मेर घर पर ठीक हो जाओंगा घर पर चले हैं हम लोग सामके तीन बजे फिर एक घंटे किसी तदर से खाना खिलाए में सबको और अपने भी खाई बहुत दिन बर जो तो हॉस्पिटल में रहके नहीं सब भूक लग गई थी अंदर से तो घर पे आई डाल रोटी और आमकी कच् है कि मुझे सिर्फट रहे है मिरा उसर दरद हो रहा है दवा अסर नहीं कर रहा है इनको अंदर से इंटीटीट 19-20 लगा हुआ है प्लीज सर बोल रहा है कि एड्मिट हो जाए तो एड्मिट हो जाए अब इनके दिमाग में चल रहा है कि मैं 17 तक जाए तो बीना ड्यूटी के रहूंगा घर पे सिख पे मैंने कहा है यार कुछ मत देखिए बस अपनी तवियत देखिए बागे सब छोड़ इसी को दर्द तक लीप हो और हम रिकॉर्डिंग करें शरम आती है कि मैंने रिकॉर्डिंग नहीं कि लेकिन अपना दर्द बागती हूं इसलिए कि मेरा दर्द मेरा दुख कमो दुख बाटने से कम होता है कि साथ साड़े साथ हो गया उसके बास से मैंने एट मिट किया उनको और मैं आई यहां पर आठ साड़े आठ में एक लगबाग घर पे खाना वाना बनाई बच्चों को खिलाई हूं बच्चे सुए हैं अभी बज़रा है सुभी के साथ चलते हूं मैं जल्देंदी सब का न सब्सक्राइब करोंगी और लिख जाओंगी मिलते आप से नेक्स्ट वेडियो में जैमाता दी ना ध्युहान रखिएगा आप सभी लोग क्योंकि मुझे पता है मेरी वीडियो आम जन तक हम देखती है ट्रेन ड्राइबर लोग ज्यादा देखते हैं सबी बहिया लोग से अग्र्टो को मिली हैं तो अपनी किर करने की जिम्मिदारी आप लोग को मिली हैं कोई नहीं उपाय हो को यहां को Bayern कि एडियों निकाला जाए कि इंगे में ठंडा पानी एमिलिबल हो पाए छोटा फ्रीज रखा जा सकता है ऑप्शनल कि नहीं कि बात करूं मैं किसी रिस्पॉंसिबल पर संसे कि इंजन में छोटा फ्रीज दे तो छोटा फ्रीज या फिर घड़ा रख दो यह घड़ा तो खोच से भी रख सकते हैं कुछ तो करना पड़ेगा कहीं ऐसी जब बात की जाए जिससे स्टोलूशन निकले किवल बाते ही ना राजाए कोशिस करती में एक बार कोशिस जरू करोंगे कामियावी मिले ना मिले बात की बात है